एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास में आपका एक बार फिर से स्वागत है। प्रकर्तिक सुन्दर्ता को अपनी आँखों से निहार कराए। गोर्तलबी की केरल को प्रकर्ति ने अपनी असीम खुबसूरती से नवाजा है। लेकनी है कि केरल में कई सारी नदिया समुदुर में मिलती हैं। जब नदिया समुदुर में मिलने वाली होती हैं तो उस दोरान नदी का जल प्रभाल लगबग इस्तिर जैसा हो जाता है। अर्थात बहुत ज़्यादा धीमा हो जाता है। तता चारो और नदी का जल दूर दूर तक फेल जाता है। जिसे बेकवाटर के नाम से जाना जाता है। केरल के इसी बेकवाटर में परिटकों को घुमाने के लिए बांस, लकडी तता नारेल की रसी से बनी हुई घर नूम सुंदर नावे चलती है। ये नावे ग्रामीन परिवेश के घर के समान दिखती हैं, ये नावे केरल में केट्टू वल्लम कहलाती हैं, ये नावे कुछ-कुछ कश्मीर के हाउस बोट की तरह दिखती हैं, जहां कश्मीर के डल जील के हाउस बोट पानी में एक जगह स्थिर खड़े रहते हैं, महीं केर अमारे जुन के केवल एक महिने को छोड़ कर केरल कभी भी घुमने जाया जा सकता है अब आप सोच रहे होंगे कि जून में क्यों नहीं जाया जा सकता है तो इसका सिंपल सा जुआ यह जवाब है कि सामनिता एक जून को दक्षिन पश्चीमि मांसून हमारे देश में सबसे प अपनी होटल से बाहर निकल ही नहीं पाएंगे, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जून में केरल घुमने मत जाईए, केरल घुमने का सबसे आदर्श समय जुलाई से मार्च का होता है, तथा अप्रेल तथा मई माह में भी केरल घुमने जाया जा सकता है, परन्तु हिल स्टेशन मुननार आपको शिमला जैसी शीतलता पदान करेगा, इसलिए यदि आप गर्मी के मोसन में भी केरल जाते हैं, तो आपको ज्यादा चिंता करने की ज़रूत नहीं है, आपने यह तो तई कर लिया कि आपको केरल कब जाना है, अब आपके सामने दूसरा सवल य आसानी से केरल पहुंच सकते हैं, यदि आप बस द्वारा केरल जाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको सबसे पहले कोची जिसे कोचीन भी कहा जाता है, पहुंचना होगा, यदि आप नई दिल्ली से बस से केरल के कोची जानी की योजना बना रहे हैं, तो कोची तक प्रिशानी भरा रहेगा दिल्ली से कोच्ची के लिए सीधी केवल एक या दो बसे ही चलती हैं बागी सभी बसे आपको एक या दो जगे बदलना पड़ेंगी यह तो आप जानते ही हैं कि बस में लंबे समय तक बेटना बड़ा तकलीफ दे होता है इसलिए हमारी आपको सला ह है कि आप बस से केरल जानी की योजना ना बनाए फिर भी यदि आपका ग्रहन अगर केरल से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है तो आप बस का विकल्प चुन सकते हैं यदि आप ट्रेन द्वारा केरल जाना चाहते हैं तो इसके लिए कोची तक देश के सभी बड़े शहरों से एकस्प्रेज तता सूपरफास ट्रेने चलती हैं जैसे यदि आप नई दिल्ली से ट्रेन से केरल के कोची जाने की योजना बना रहे तो कोची तक पहुँचने में लगबग 43 घंटे लगेंगे क्योंकि दिल्ली से कोची की रेल मार्ग से दूरी लगबग 2088 किलोमेटर है इसमें कोई दोमत नहीं है कि ट्रेन से केरल तक जाने में लगबग 2 दिन लग जाएंगे परंतु ट्रेन से बाहर की हर्याली तता संदरता आपका मन मोह लेगी तता आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप कब कोची पहुच गए यदि आपके पास यात्रा का बजट कम हो तता ट्रेन से यात्रा करने का एक्स्टा टाइम हो तो हमारे आपको सला है कि आप ट्रेन से केरल जाने की योजना बनाए एक बात और याद रखे कि यदि आप दिल्ली से ट्रेन से केरल जा रहे हैं तो दो दिन जाने में तता दो दि प्लान उसके अनुसार ही बनाईएगा जैसे यदि आप केरल में साथ दिन घुमने की ट्रिप बनाते हैं तो ट्रेन से यह ट्रिप 11 दिन की हो जाएगी अब हम हवाई जहाद से केरल के से पहुँचे इस पर बात करते हैं गोरतलवे की केरल के कोची में एरपोर्ट इस्ती थे जिसका नाम कोचीन इंटरनेशनल एरपोर्ट है एर इंडिया, इंडिगो और स्पाइस जेट जेसी एरलाइन्स की नई दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर, हैदराबाद, एहमदबाद आधी कई बड़े शहरों से कई फ्लाइट्स कोची आती हैं नई दिल्ली से कोची तक हवाई मार्क से पहुशने में केवल 3 गंटे का समय लगता है दिल्ली से कोची तक पहुशने का ये सबसे अच्छा तता सबसे अधिक समय की बचट करने वाला विकल्प है कोरोना मां हमारी के पहले दिल्ली से कोचिन का फ्लाइट का किराय लगबग 25 रुपे ही होता था जो कि अब बढ़कर 3-4,000 रुपे हो गया है यदि आप अपने परिवार के साथ केरल घूमने जाना चाहते हैं तथा आप हवाय यातरा का खर्च उठा सकते हैं तो हमारी आपको सला है कि आप फ्लाइट से ही केरल जाईएगा क्योंकि इसे समय की भहुत बचत होगी एक बात और याद रखें कि फ्लाइट का टिकेट केरल ट्रिप से 90 दिन पहले ही बुक कर लीजिएगा क्योंकि यह आपको बहुत ज़्यादा सस्ता पढ़ेगा केरल के शहर कोच्ची के एरपोर्ट, रेल्वे स्टेशन अत्वा बस स्टेंड पर पहुँचने के बाद आप टेक्सी से अपनी होटल के लिए प्रस्थान करें टेक्सी आपको एरपोर्ट, रेल्वे स्टेशन या बस स्टेंड पर आसनी से मिल जाईगी आप कोची में रुकने के लिए होटल आनलाइन ही बुक करें क्योंकि कोची पहुचने के बाद यदि आप होटल की खोजबीन करेंगे तो होटल भी अच्छा नहीं मिलेगा तता होटल वाले मनमाना किराया वसूल करेंगे साथ ही आपका बहुत सारा समय बरबाद हो जाएगा इसलिए होटल आनलाइन ही बुक करें अब आपको एक इंटरिस्टिंग बात बताते हैं कोची अर्थात कोचीन एरना कुलम जिले में आता है कोचीन शहर का मद्ध भाग एरना कुलम कहलाता है तता जिस स्थान पर बंदरगा है तता समुद्र का किनारा है वह जगह कोचीन कहलाती है अर्थात शहर एक ही है पर नाम अलग अलग है यदि आप एरना कुलम में होटल बुक करेंगे तो वह आपको सस्ते पढ़ेंगे कोची में समुद्र के किनारे होटल बुक करेंगे तो वह महंगे पढ़ेंगे एरना कुलम तता कोची की बीच की दूरी केवल 10 किलोमेटर है यदि आप पेसो की बचत करना चाहते तो एरना कुलम में होटल बुक कीजिएगा और यदि आप संबूदुर के किनारे के होटल में रुखना चाहते तो कोच्ची में होटल बुख कीजिएगा आप अपना टूर प्लान इस प्रकार बनाएगा कि आप बस ट्रेन अत्वा फ्लाइट से सुभ़ कोच्ची पहुँच जाए जिससे आपको घुमने के लिए पूरा दिन मिल जाए होटल में चेक इन करने के बाद आप नहा कर फ्रेश हो जाए यदि ब्रेकफास्ट का समय हो तो ब्रेकफास्ट कर ले यदि आप होटल पहुँचने में किसी कारण से लेट हो गए तो लंच कर ले ब्रेकफास्ट या लंच करने के बाद आप होटल के रिसेप्शन से या होटल के भाहर से टेक्सी या रिक्षा बुक कर ले रिक्षा या टेक्सी वाले से कहें कि वह आपको चाइनीज फिशिंग नेट्स, सेंट फ्रांसिस चर्च, मतन चेरी पेलेस, जेविश सिना गोजुए तथा केरल कतकरी डांस सेंटर में कतकली डांस दिखा कर लाए रिक्षा वाला इन जगों पर घुमाने का लगबग 500 रुपे चार्ज करेगा जबकि टेक्सी वाला 1000 रुपे लेगा केरल में यदि आप रिक्षा वाले या टेक्सी वाले से बहुत ज़ादा बार्गेन करेंगे तो वे आपको ले जाने से ही मना कर देंगे इसलिए केरल में टेक्सी वालों से अनावशक बार्गेन ना करें इसका reason यह है कि केरेल में टेक्सी वाले tourist को देखकर अपने भाव नहीं बढ़ाते हैं वह लोग reasonable rate ही बताते हैं केरेल के टेक्सी वालों का कहना है कि वे लोग गलत भाव बता कर अपने राज जी का नाम खराब नहीं करते हैं जो किराय वास्तों में होता है कि बड़े बड़े जाल होते हैं चाइनीज फिशिंग नेट्स देखने का कोई टिकेट नहीं होता है यदि आप स्वयम इन नेट्स को आपरेट करके देखना चाहते हैं तथा मशली पकड़ना चाहते हैं तो कुछ पेसे देने पड़ते हैं परन्तु हमारी सला है कि आप इन नेट्स को दूर से ही देखें क्योंकि पेसे देने के बाद भी मशली पकड़ना तो दूर की बात है आप इन नेट्स को चला भी नहीं पाएंगे क्योंकि इन नेट्स को चलाने के लिए कम से कम छे हट्टे कट्टे लोगों की जरुत पड़ती है तथा इन नेट्स के उपर से समुदर में गिरने का तथा नेट्स में पेर फस जाए तो हड़ी तूटने का भी खत्रा होता है इसलिए इन नेट्स के साथ दूर से ही European Church भी कहा जाता है एक बात याद रखें कि कोच्ची फोर्ट कोई किला नहीं है ना ही कोई दिवार से घिरा मॉन्यूमेंट है यह तो केवल कोच्ची में एक जगह का नाम है इसलिए कोच्ची फोर्ट के नाम से आप भ्रमित अर्थात कन्फ्यूज न हो सेंट फ्रांसिस चर्च देखने के बाद आप मटन चेरी पेलेस देखने जाईएगा मटन चेरी पेलेस शुक्रवार को बंद रहता है तथा बाकी के दिन यह परेटकों के लिए खुला रहता है गोरतलबे के पुर्टगालियों ने कोच्ची के एक मंदिर को लूटा था जिससे कोच्ची का राजा बहुत नाराज हो गया था तब राजा को मानाने के उद्देशिश से पुर्टगालियों ने यह महल राजा को भेट सरूप दिया था महल के दोनों तरफ दो मंदिर है जिन में से एक भगवान करश्न को और दूसरा भगवान शिव को समर पी थे 1663 में डच शाशकों ने भी इस महल में कुछ सुधार और बदलाव किये थे और इसके बाद से इस महल को डच पेलेस के नाम से भी जाना जाने लगा है मटन चेरी पेलेस में एक संग्राले भी है जिसमें भगवान के भितिचित्र अर्थात पेंटिंग्स है मटन चेरी पेलेस देखने के बाद आप जेविश सिनागो जुए देखने चाहिएगा जेविश सिनागोजुए का अर्थ यहुदी आराद नाले अर्थात यहुदी मंदिर होता है ऐसा कहा जाता है कि भारत में केवल 35 जेविश सिनागोजुए हैं जिन में से यही एक मात्र कारिशिल आराद नाले हैं तता यहां नियमित पूजा अर्चना होती है इसके बाद आप अपने टेक्सी वाले से कहेंगे वह आपको केरल कथकली डानस इंटर जो की फोर्ट कोच्ची में ही स्थित्य लेकर चले केरल कथकली डानस इंटर में कथकली परफामेंस का समय शाम को 5 बज़े से 7 बज़े तक होता है इस शो का टिकेट लगबग 500 रुपे का होता है पांस साल तक के बच्चों को यहां फ्री एंट्री मिलती है उलेकनी है कि कथकली केरल की शाष्त्री नरत्य नाट्य कला शेली है कथकली के पातर समवाद नहीं बोलते हैं और कहानी बेक्ग्राउंड में बजने वाले गानों की जरे प्रस्तुत की जाती है कथकली का संगीत इस कला का अति महत्पूर्ण घटक होता है कथकली नरत्य कला का ऐसा रूप है जिसमें पूरुष ही भाग लेते हैं महिला चरितर भी पूरुष ही निभाते हैं यदि आप केरल घुमने गए और आपने कथकली नरत्य नाट्य नहीं देखा तो समझ लीजिए कि आपने केरल में कुछ भी नहीं देखा कथकली का शो खत्म हो जाने के बाद आप कथकली के कला कारों के साथ सेलफी भी ले सकते हैं बच्चो को भी इस शो में बहुत आनन दाता है इस शो के द्वारा आप अपने बच्चो को भारत की कला और संस्कृती के साक्षाद दर्शन भी करा सकते हैं इस कथकली शो को देखने के बाद आप अपनी टेक्सी या रिक्षा से अपनी होटल के और पस्थान करें होटल पहुंचकर टेक्सी वाले को पेमेंट करके छोड़ दें आप चाहें तो रास्ते में ही कहीं अच्छे से रेस्टोरेंड में डिनर कर ले या आप चाहें तो अपनी होटल में पहुंचकर भी डिनर कर सकते हैं डिनर करने के बाद आप होटल के टेरेस से रात में कोच्ची की सुन्दरता निहारें। यदि नीद आने लगे तो अपने रूम में जाकर रेस्ट करें। इस प्रकार गौट्स ओन कंट्री अर्थात केरल में आपका पहला दिन समाप्त होता है। अगले दिन अर्थात केरल ट्रिप के दूसरे दिन आप अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करें तता होटल से मुन्नार जाने के लिए चेक आउट करें। कोच्ची से मुन्नार की दूरी लगबग 130 किलोमेटर है। घुमावदार रास्तों के करण इस यादरा में लगबग 4-5 गंटे के समय लगता है। आपको जानकर खुशी होगी कि मुन्नार को वर्ल्ड's best place for romance का खिताब प्रदान किया गया है। तो हमारी आपको सला है कि आप कोच्ची से मुन्नार तो टेक्सी से ही जाए। इसका करण यह है कि आप टेक्सी को रास्ते में जग़ जग़ रोक कर अप्रतीम प्राकरतिक सुन्दरता का आनन्द ले सकते हैं जो कि बस यात्रा में संभव नहीं है। आप टेक्सी को 50 पर सेल्फी ले सकते हैं रुक कर चाय काफी इंज़ाई कर सकते हैं जो कि बस यात्रा में संभव नहीं है। मुन्नार जाते हुए आपको लगेगा कि इश्वर नहीं है रास्ता अपने स्वयम के भ्रमन के लिए ही बनाया है। इस रास्ते में आपकी आँखों की पलके जपकना ही भूल जाएंगी। इस यात्रा के दोरान रास्ते में आपको सेकडो अच्छे रेस्टोरेंट मिलेंगे जहां आप प्रकर्ति का आनद लेते हुए लंच कर लें। रास्ते में लंच करने के बाद यात्रा फिर से प्रारम करें रास्ते में सलक के किनारे ही आपको सुन्दर जरने भी देखने को मिलेंगे इस यात्रा के चार से पांच घंटे कब खत्म हो जाएंगे आपको पता ही नहीं चलेगा आपका मन मुननार आने के बाद भी टेक्सी से उतरने का ही नहीं करेगा परन्तो उतरना तो पड़ेगा क्योंकि अब मुननार जो गुमना है यदि आप सुबह 10 बजे कोच्ची से मुननार के लिए निकलते हैं तता रुकते रुकते हुए भी आते हैं तो भी आप मुननार 3 बज़ तक पहुँच जाएंगे मुननार पहुचने के बाद आप अपनी ऑनलाइन बुक होटल में चेकिन करें तता टेक्सी वाले को पेमेंड करके तता धन्यवाद दे कर छोड़ दें मुननार में अपनी होटल में चेकिन करने के बाद आप अपनी होटल की बालकनी, लॉबी या टेरेस पर मुनार की वादियों को देखते हुए चाय कफी का लुथ लीजिएगा इसके बाद होटल के डिसेप्शन से जानकारी लेकर आप होटल के आसपास एक या दो किलोमेटर के दायरे में जो भी दर्शनी स्पोर्ट्स हों वह पेदल पेदल ही घूमाएं इन स्पोर्ट्स को देखने के लिए टेक्सी करने की कोई जरुवत नहीं है होटल के आसपास के दर्शनी स्पोर्ट देखकर आप अंधेरा गिरने से पहले ही अपनी होटल में आ जाएं तदा होटल में शानदार केंडल लाइट डिनर इंजॉय करके रेस्ट करें इस परकार केरल ट्रिप का आपका शानदार दूसरा दिन समाप्त होता है अगले दिन अर्था तीसरे दिन आप सुबह फ्रेश होकर तता नहा कर ब्रेकफास्ट कर लें ब्रेकफास्ट करने के बाद आप मुननार घुमने के लिए अपनी होटल से दिन भर के लिए टेक्सी बुक कर लें टेक्सी 2000 रुपे में दिन भर के लिए book हो जाएगी यदि होटल वाले टेक्सी का किराये जाधा बताएं तो आप मुननार के टेक्सी स्टेंट से भी टेक्सी बुक कर सकते हैं अपनी होटल से टेक्सी स्टेंट तक आने के लिए आपको होटल के भाहर से और्टो रिक्षा तत्काल मिल जाएगा जो 50 रुपे में आपको टेक्सी स्टेंड छोड़ देगा जहां से आप कम पेसे में टेक्सी बुक कर सकते हैं टेक्सी आप कार की जगे ओपन जीप ही बुक कीजिएगा चाहे 200 या 400 रुपे जादा ही क्यों न देने पड़े आप ओपन जीप ही किराएपर लीजिएगा क्योंकि ओपन जीप में बेटकर मुन्नार घुमने में एक अलग ही आनन्दाएगा दूसरे शब्दों में कहें तो यदि आप खुली जीप में मुन्नार में नहीं घुमे तो आप मुन्नार की आदी सुंदरता को मिस कर जाएगे इसलिए मुन्नार में ओपन जीप या ओपन कार ही किराएपर लीजिएगा ओपन जीप किराये पर लेने के बाद आप मुन्नार के बाजार से रास्ते में खाने पीने के लिए चिप्स, बिस्किट्स, चॉकलेट्स तथा कोल ड्रिंक्स आधी ले ले क्योंकि खुली जीप में मुन्नार घुमते घुमते यदि आप कुछ खाते पिते चलेंगे तो सफर का आनन्द दोग ना हो जाएगा मुन्नार में सबसे पहले आप ओल्ड मुन्नार देखने जाएं ओल्ड मुन्नार में भी सबसे पहले आप प्राकरतिक सुन्दरता से घिरा क्राइस्ट चर्च देखने जाईएगा क्राइस्ट चर्च देखने के बाद आप इस चर्च के आसपास के सुन्दर द्रश का आनंद ले क्राइस्ट चर्च देखने के बाद आप मट्टूपेटी लेक तता मट्टूपेटी हाइड्रो इलेक्टिक डेम देखने जाए मट्टू पेटी लेक मुनार से केवल 16 किलम्टर दूर है मट्टू पेटी जील और बांध पर प्रति दिन हजारों परिटक आते हैं यहां से चाई के बागानों तता हर्याली से आच्छा दित पहाडों का मनमोहक द्रश नजर आता है यहां पर आप स्पीड बोट तता पेडल बोटिंग का भी आनद ले सकते हैं चार लोग यदि यहां पर पेडल बोटिंग करते हैं तो 30 मिनट के केवल 1500 रुपे ही लगते हैं जबकि स्पीड बोट चार लोगों के 500 रुपे लेती है तता स्पीड बोट का राइट टाइम साथ से 10 मिनट का होता है अब आपको एक आश्यचनक बात बताते हैं कश्मीर की डल जिल में जैसे शिकारे चलते हैं वेसे ही शिकारे मट्टू पेटी जिल में भी चलते हैं यदि आप कश्मीर की डल जिल में शिकारे में नहीं घुम पाएं हैं तो कोई बात नहीं आप यहां शिकारे में घुम सकते हैं किराया भी चार लोगों का केवल 30 रुपे ही होता है यह शिकारे आपको आदे घंटे तक इस जिल की सेर कराते हैं केवल यहां पर आपको कश्मी पीर की तरह बर्फ से धके पहाड नहीं दिखेंगे बाकि सभी कुछ आपको डल जील के जिसा ही आबास देगा इस जील पर आप कम से कम एक घंटा जरूर बिताईएगा इसके बाद आप अनामूडी पीक अर्थात अनामूडी चोटी भी देखने जाएगा यह दक्षिन भारत की सबसे उची चोटी है यहाँ पर पहुँचने के लिए आपको लगबग 500 मीटर की ट्रेकिंग करते हुए जाना होगा क्योंकि आपकी जीप को इस चोटी तक जाने की अनुमती नहीं होती है एक बाद आप जरूर याद रखें कि अनामूडी पीक पर काई ततक घास के करण बहुत फिसलन होती है इसलिए सेलफी के चक्कर में ज्यादा आगे तक न जाए जहां तक प्रशाशनिक अनुमती हो के जा गया यह लंच आपको ताउम्र याद रहेगा लंच करने के बाद आप मुनार से आठ किलमेटर दूर अथुकड फॉल अर्थात अथुकड जर्ना देखने जाएगा अथुकड फॉल देखने के बाद आपकी रास्ते की सारी ठकान मिट जाएगी और आपका मन प्रफु इस जर्ने में आप अपने बच्चों को लेकर पानी में ज्यादा गहराई तक मच जाएगा केवल दूर से ही इस जर्ने का आनन लीजिएगा इस जर्ने के लावा भी इस जर्ने के रास्ते में दो और सुन्दर जर्ने चिया पराफॉल और वलार फॉल भी हैं आप कुछ दि आप मुन्नार वापस लोडते समय टाटा टी म्यूजियम जिसे केडी एचपी संग्राले भी कहते हैं देखने जाएगा इस संग्राले में 1880 में मुन्नार में चाय उत्पादिन की शुरुआत से जुड़ी निशानिया रखी गई हैं इसके पास ही इस्थे टी प्रोसेसिंग इकाई में चाय बनाने की पूरी प्रक्रिया को करीब से देखा वो समझा जा सकता है यहां पर आप केवल 100 रुपे देकर सेकडो तरह की चाय टेस्ट कर सकते हैं यहां आप मुन्नार की फेमस इलाइची वाली चाय जरूर पीजिएगा इस चाय को पीने के बाद आप आज त आए टाटा टी म्यूजियम देखने तता महां चाय पीने के बाद आप चाहें तो कुछ देर मुन्नार शहर घूम सकते हैं तता अपने परिवार तता अपने दोस्तों को गिफ्ट में देने के लिए मुन्नार के विश्व प्रसिद हेंडिक्राफ्ट आइटम की खरिदारी भी कर सकते हैं इसके बाद आप केरल के मार्शल आर्ट कलारी पयट्टू का एक घंटे का शो भी देख सकते हैं जिसका टिकेट 200 रुपे प्रतिविक्ति होता है टिकेट आराम से मिल जाता है यह शो शाम को 6 बचे 7 बचे 8 बचे तथा 9 बचे शुरू होता है तता आप अप अपने होटल में आकर डिनर करें तता रेस्ट करें चोथे दिन आप सुभ़ अपनी होटल में ब्रिकफास्ट करें तता होटल से ठेककडी जाने के लिए चेक आउट करें ठेककडी मुनार से लगबग 100 किलमेटर दूर है तता टेक्सी का किराया 15-17 रुपे के बीच होता है मुनार से ठेककडी के लिए बस तता शेर टेकसी भी चलती है जिसका किराया लगबग 100 रुपे प्रतिसवारी होता है अब आप सोच रहे होगे कि मुनार में घुमने के लिए क्या और जगह नहीं है तो इसका जवाब यह है कि यदि आपके पास एक दिन और एक्स्रा हो तो तो यदि आपके पास एक्स्रा दिन ना हो तो आप ठेककडी के लिए प्रस्थान करें रास्ते में ही अच्छे से रेस्टोरेंट या धाबे पर लंच कर लें ठेककडी पहुँचने में आपको लगबग 3 घंटे लग जाएंगे ठेककडी में आप अपनी ऑनलाइन बुक हो यहां आप हाती की सवारी का आनन्द ले यदि आप चाहें तो यहां हाती को नहला भी सकते हैं तदा उनके साथ मस्ती भी कर सकते हैं हाती परेटकों को कोई नुकसान न पहुचाएं इसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाता है इसलिए चिंता की कोई बात नहीं है इस में 30 मिनट की elephant ride भी शामिल होती है यदि चार या अधिक लोग है तो discount भी मिलता है elephant junction देखने के बाद आप केरल का प्रसिद पेरियार tiger reserve अर्थात पेरियार wildlife sanctuary तथा पेरियार लेक देखनी जाएगा पेरियार लेक में शाम के समय बोटिंग का आनन दीजिएगा इसके बाद आप कुमीली गाउं का मसाला बाजार देखते हुए अपनी होटल में आकर डिनर करें तता रेस्ट करें इस प्रकार केरल में आपका चोथा दिन समाप्त होता है पांचवे दिन आप अपनी होटल में सुबह का ब्रिकफास्ट करें तता होटल से अलेपी जाने के लिए टेक्सी बुक करें ठेकड़ी से अलेपी की दूरी लगबग 140 किलोमेटर है तता यातरा में 4 घंटे का समय लगता है आप रास्ते में लंच कर ले अलेपी में आप अपनी होटल से डाइरेक्ट अलेपी हाउसबोट राइड स्टार्टिंग पाइंट पर उतरें यहां आपको सेकड़ो हाउसबोट जिसे केरल में मौडिफाइड केट्टू वल्लम कहते हैं लाइन से खड़े मिल जाएंगे यहां आराम से houseboat मिल जाते हैं कोई online booking की जरूत नहीं है क्योंकि online booking में आप bargaining नहीं कर पाएंगे तता बहुत ज़ादा पेशा online booking में लिया जाता है जबकि सीधे booking करने पर आपको बहुत कम rate पर houseboat मिल जाएगा यहां आपको rate कम कराने के लिए जबरजस्त bargaining करनी पड़ेगी केरल में यही एक मातर जगह है जहां आपको extreme level की bargaining करनी पड़ेगी यहां luxury houseboat का चार लोगों का एक दिन का किराया लगबक 8000 रुपे होता है इसमें आपको दो बेडरूम मिलते हैं तता इस 8000 रुपे में रात का डिनर तता अगले दिन का breakfast भी समेलित होता है यह houseboat आपको अलेपी से कुमार कॉम तक बेक वाटर में 32 किलोमेटर तक लेकर जाएंगे तता अगले दिन वापस आपको अलेपी houseboat riding starting point पर drop कर देंगे पीक सीजन में यह किराया 11000 रुपे तक भी पहुच जाता है अलेपी में साधरन houseboat अर्थाद budget houseboat भी उपलब्द होते हैं जिनका एक दिन का किराया लगबग 4000 रुपे होता है परन्तु इसमें भोजन के लिए अलग से पेसे देने होते हैं इनमें double deck अर्था double story तथा balcony नहीं होती है इसमें आप captain अर्था boat चलाने वाले के पास से तथा side की खिड़की से ही बहार देख सकते हैं इसके अलावा आप केवल 2000 रुपे में 2-3 घंटे के लिए भी houseboat किराया पर ले सकते हैं परन्तो ये houseboat आपको 3-4 किलोमेटर बेक वाटर में एक गंटे घंटे घुमा कर वापस उतार देते हैं इस परकार के houseboat में भोजन की सुईदा नहीं होती है अब यह आपके बजट पर निर्भर करता है कि आप किस परकार के houseboat में घुमना चाहते हैं हमारी आपको सला है कि आप 4000 रुपे वाला houseboat एक दिन के लिए बुक करें इस से आप होटल में रात भर रुकने से बच जाएंगे तता एक से 2000 रुपे की बचत हो जाएगी यदि आप 4000 रुपे वाला houseboat बुक करते हैं तो लगबग 1000 रुपे भोजन पर एक्स्टा खर्च होंगे तता चार लोगों को houseboat लगबग 5000 रुपे में पढ़ जाएगा यदि आपके पास budget की कोई problem नहीं है तो फिर आप 8000 रुपे वाला luxury houseboat ही बुक कीजिएगा देखिए हम सभी के पास पेस्यों की तता budget की समस्य होती है परन्तु अलेपी में houseboat में खर्च किया गया पेसा आपको कभी भी अखरेगा नहीं इसका करण यह है कि अलेपी के houseboat पानी में चलते हैं कश्मीर के houseboat की तरह डल जील में खड़े नहीं रहते हैं अलेपी के houseboat का खाना भी ताजा तता शुद्ध होता है यहां शेफ आपके सामने लाइव भोजन बनाता है आपके सामने ही आपका bedroom सेनिटाइज किया जाता है बेडशिट तता blanket भी white मिलते हैं तता वह साफ होते हैं houseboat के operator आपका अपने परिवार की तरक हैल रखते हैं अलेपी के 8,000 रुपे किराये वाले houseboat में जैसे ही आप चेक इन करते हैं आपको mineral water bottle के साथ welcome drink मिलता है जो नारेल पानी, butter milk या milkshake आदी होता है इसके थोड़ी देर बाद आपको चाई या coffee, snakes तता बिस्कीट के साथ मिलती है रात में 7-8 बजे केले के पत्तों पर शांदार candle light डिनर खाने को मिलता है houseboat से बेक वटर का अधवुत नजारा आपका मन महूलेगा आप इस नजारे को देखकर कह उठेंगे कि वाकई इस जगह को इश्वर ने अपने रहने के लिए ही बनाया है houseboat में समय ऐसे बीतेगा जिसे वो पंक लगा कर उड़ रहा हो houseboat की इस अधविती अनुभव को हम शब्दों में बयान ही नहीं कर सकते हैं केवल इतना कह सकते हैं कि अलेपी के houseboat का experience कश्मीर के houseboat के experience से एक लाख गुना अच्छा रहेगा टाइमस पत्रिका ने अलेपी के houseboat को फ्रांस के पेरिस की सीन नदी के houseboat से भी अच्छा माना है तता वर्ल्ड में first rating दिये इसी से आप अनुमान लगा लीजिए कि यहां के houseboat में आपका experience कितना अधवुत और जादू ही रहेगा चाहे आप अपने बजट में कहीं और कटोती कर लीजिएगा परन्तू अलेपी के houseboat में एक राद जरूर रुकिएगा अलेपी के houseboat से आप बेक वाटर तता आसपास की जंगल का आनन लीजिएगा हजारों पशियों तता पक्षियों का कल रहों आपको मंतर मुग्द कर देगा आपका मन करेगा कि समय यहीं रुक जाए और आप इस जगह हमेशा के लिए रह जाए houseboat पर केंडलाई डीनर करने के बाद आप अपने रूमें रेस्ट करें इस प्रकाल केरल ट्रिप का आपका पांचमा दिन समाप्त होता है अगले दिन आपकी नीद houseboat पर अपने आप जल्दी खुल जाएगी आप houseboat से sunrise देखे तता फिर fresh होकर तता नहाक कर breakfast करे houseboat आपको 9 से 10 बजे के बीच अलेपी houseboat ride starting point पर drop कर देगा यह वही जगह होगी जहां से आप houseboat में बेठे थे इस mesmerizing सफर के बाद आप महीं से अर्तात houseboat ride starting point से कोवलम जाने के लिए टेक्सी बुक करें टेक्सी आराम से मिल जाएगी अलेपी से कोवलम की दूरी 160 किलोमेटर तता यात्रा में लगबग 3-4 घंटे लगते हैं टेक्सी का किराया लगबग 2000 उपे रहेगा कोवलम के रास्ते में ही आप lunch कर ले आप कोवलम आराम से 1-2 बजे तक पहुँच जाएंगे कोवलम पहुचकर अपनी online book hotel में चेक इन करें इसके बाद आप रिक्षा या केप करके कोवलम का world famous light house beach तता कोवलम बीच देखने जाएगा यहाँ आप water sports का भी आनन्द ले सकते हैं आप यहाँ पर जो छोटे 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 restaurants होते हैं महाँ milkshake नारेल पानी अत्वा cold drinks भी समुद्र को देखते हुए पीजिएगा इसके बाद आप केब या रिक्षा से अपनी होटल में आ जाए तता rest करें इस प्रकार केरल में आपका छटा दिन समाप्त होता है अगले दिन अरता सातवी दिन आप अपनी होटल में breakfast करें तता कोवलम की अपनी होटल से चेक आउट करें तता कन्याकुमारी जाने के लिए टिक्सी बुक करें अब आप सोच रहे होंगे कि कन्याकुमारी तो तमिलनाडो में आता है वहां क्यों जाए हम तो केवल केरल घुमने आए तो इसका करण यह है कि कोवलम से कन्याकुमारी की दूरी केवल 80 किलोमेटर है तता फिर क्या पता कन्याकुमारी कब आना हो यदि इतना पास आकर कन्या कुमारी जैसे सुन्दर टूरिस्ट डिस्टिनिशन को आपने मिस कर दिया तो फिर क्या पता कबाना हो पचास से साथ हजार रुपे खर्च करके केवल कन्या कुमारी घुमने तो आप आएंगे नहीं तो इसलिए इस ट्रिप में ही कन्या कुमारी को शामिल कर लीजिएगा आप कोवलम से कन्या कुमारी केवल डिएड़ घंटे में ही पहुँच जाएंगे कोवलम से कन्या कुमारी तक का टेक्सी का किराय लगबग 1200 रुपे होता है यदि आप बस से जाते हैं तो प्रतिविक्ति किराय केवल 130 रुपे ही होता है कन्या कुमारी बस स्टेंट पहुचकर आप अपनी टेक्सी छोड़ दे तदा महां के या रेलवे स्टेशन के क्लाक रूम और तत लॉकर में अपना सामान रख दे क्लाक रूम का 24 घंटे का किराय केवल 10 से 20 रुपे ही होता है इसके बाद आप लोकल टूरिस्ट अट्रिक्शन दिखाने वाली टेक्सी या रिक्षा बुख कर ले यह मंदिर शिवजी की पतनी देवी पार्वती को समर्पित है इसके बाद आप फेरी अर्थत नाव से विवेकानन्द रॉक मेमोरियल देखने जाएं फेरी का किराया केवल 50 रुपे होता है तता रॉक मेमोरियल का टिकट 10 रुपे प्रतिविक्ति होता है यहाँ पर आपको घूमने में कम से कम दो घंटे लगेंगे इसके उपरांत आप वह जगे भी देखिएगा जहां अरप सागर, बंगाल की खाड़ी तता हिंद महासागर मिलते हैं इसके बाद आप क्लॉक रूम से अपना सामान वापस लेकर रेलवे स्टेशन जाए यदि कनेक्टिंग ट्रेन हो तो आप अपने ग्रह नगर की ओर प्रस्थान करें गोर्तलबे की कन्या कुमारी से 20 से ज़्यादा ट्रेने देश के विभिन भागों तक जाती ही ज़्यादी कनेक्टिंग ट्रेन उस दिन न हो तथा अगले दिन हो तो आप आज-पास के किसी होटल में राधवर रेस्ट करें अगले दिन आप सुपर breakfast करके hotel से check out करके कन्याकुमारी railway station से अपने ग्रह नगर की और प्रस्थान करें जदी फ्लाइट से जाना हो तो आप तिरुएनंत पुरम अर्था त्रिवेंद्रम की और प्रस्थान करें जो कन्याकुमारी से केबल 16 किलमेटर दूर है तिरू अनंतपुरम में एरपोर्ट है आप फ्लाइट से अपने ग्रह नगर की और प्रस्थान करें यदि आप ट्रेन से ही जाना चाहते हैं तथा आपके शहर तक कन्या कुमारी से ट्रेन न हो तो आप तिरू अनंतपुरम से भी अपने ग्रह नगर तक ट्रेन से जा सकते हैं किरू अनंतपुरम रेलवे स्टेशन से देश के सभी बड़े शहरों तक सो से ज़्यादा ट्रेने आती तथा जाती हैं महां से आप अपने ग्रह नगर की और प्रस्थान करें इस प्रकार आपकी यह केरल कन्या को मारी ट्रिप सुखत यादों के साथ समाप्त होती है अब हम केरल तता कन्या को मारी ट्रिप से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें आपको बताते हैं गोरतलभे की केरल में जो भोजन मिलता है उसमें हर चीज में नारियल तता केले का प्रयोग होता है तता खाना नारियल के तेल में या पेरशूट कोकोनोट आयल में बनता है इसलिए आपको शुरू में एक या दो दिन केरल में खाना बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा परंतु इसके बाद वही खाना आपको बहुत स्वादिस्ट तता हेल्दी लगने लगेगा केरल में इस्थानी लोग सामने तर बोल्चाल में केवल मल्यालम तता इंग्लिश लेंग्वेज का ही प्रयोग करते हैं परंतु परेटन से जुड़े टेक्सी वाले, होटल वाले, रेस्टोरेंट वाले, हाउसबोट वाले तता नाव वाले बहुत अच्छी हिंदी बोलते हैं तो यदि आपको केवल हिंदी भाषा आती है, तो भी आपको लेंग्वेज की कोई परिशानी केरल में नहीं आईगी केरल में टेक्सी, रिक्षा, तदा केव के किराये में बारगेन, अर्थत मोलभाव की संभावना बहुत कम होती है इसलिए फालतू में बारगेन करके अपना कीमती समय नस्ट न करें यदि आपको अपनी बारगेन पावर का प्रयोग करना है, तो अलेपी के हाउसबोट के किराये में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे ही अलेपी के हाउसबोट का किराय आप पूछेंगे तो वह एक दिन का 11,000 से 20,000 रुपे बताये जाएगा जिसे आप बारगेन करके 4,000 रुपे पर ला सकते हैं यदि अलेपी के हाउसबोट के किराय में हाउसबोट के मेनेजर या ओनर कमी नहीं करते हैं तो बिल्कुल टेंशन न ले शान्ती से केवल 15 मिनट इंतिजार करें हाउसबोट के मालिक या मेनेजर खुद भागे भागे आपके पास आएंगे और कहेंगे कि सर हाउसबोट में रूम वेकेंट है तता केवल आपके लिए ही हम किराया कम कर रहे हैं अब आप अपनी पसंद के किराय पर तता अपनी पसंद के हाउसबोट में रुख सकते हैं एक बात और याद रखें कि हाउसबोट बुक करने से पहले हाउसबोट को भीतर से अच्छे से देख लें अप सेवाएं आपको हाउसबोट पर मिलेंगी केरल ट्रिप में सबसे महंगी एक्टिविटी अलेपी के हाउसबोट होते हैं अलेपी के हाउसबोट आप चाहे कुछ भी हो जाए चाहे कोई भी सला दे आउनलाइन बुक न करें इसका करण यह है कि एक तो आप बारगें नहीं कर पाएंगे तता दूसरा लगजरी हाउसबोट की इमेज दिखा कर सिंपल से हाउसबोट में आपको सेर कराई जाएगी तता इस इस्तिति में आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे इसलिए अलेपी के हाउसबोट को आप अपनी आँखों से देखें महा की सुईधाई देखें जम कर बारगेन करें तता फिर हाउसबोट फाइनल करें इस प्रोसेस में आपका ज्यादा समय भी नहीं लगेगा केवल एक घंटे में अपनी पसंद का हाउसबोट आप बुक कर लेंगे जहां तक हो सके अलेपी में होटल बुक न करें सीधे हाउसबोट ही बुक करें तता उसमें ही चेक इन करें क्योंकि हाउस बोर्ट में ठहरने का experience अद्विती तथा mind blowing रहेगा इस trip की सबसे महत्वुन बात यह याद रखें कि केरल का मौसम बहुत तेजी से बदलता रहता है यदि तेज हवाएं चल रही हो तो water sports तथा नाव की सवारी बिल्कुल न करें केरल में लाखो नारियल के व्रक्ष हैं इसलिए जहां तक हो से के नारियल के व्रक्षों के नीचे से न निकले क्योंकि इन व्रक्षों से नारियल यदा कदा गिरते रहते हैं तता यदि नारियल आपके सिर पर गिर गया, तो नारियल को तो कुछ नहीं होगा, हाँ, आपका सर जरूर फट जाएगा, तता पूरी केरल ट्रिप अस्पताल में ही बितेगी, इसलिए केरल में रास्ते पर तो नजर रखेगा ही, साथ ही साथ उपर पेडों से गिरने वाले उसे भी बच कर चलिएगा, यह तो आप जानते ही केरल अपने आयरुवेदिक ट्रीटमेंट तता आयरुवेदिक मसाज के लिए वल्ड फेमस है, तो यदि आप इस तरह की सेवाईं लेना चाहते हैं, तो आप जिस होटल में रुकते हैं, वहां के स्पा में यह सेवाईं प होती है, परन्तु वह हद से जादा महेंगी होती है, तो हमारी आपको सलाएगे हाउस बोड पर आयरुवेदिक ट्रीटमेंट तता मसाज न कराएं, एक बात और याद रखें कि यदि आप मानसून के महिने में केरल ट्रिप पर जाते हैं, तो आप पहले से ही अपनी किनारे न जाएं, केरल ट्रिप में मुनार में आपको गर्म कपड़ों की जरूत पड़ेगी, इसलिए हलके फुल के गर्म कपड़े अवश रखिएगा, नेक्स पॉइंट है, केरल ट्रिप में अपने साथ अच्छी गृप वाले जूते ही रखें, केरल ट्रिप में का विशेश ध्यान रखें, केरल ट्रिप में आप परियावरन फेंडली सामगरी का ही उप्योग करें, अपने साथ पीने के पानी के लिए स्टील की बोटल लेकर जाएं, यह बात आप गांट बांद लें कि होटल के रिसेप्शन पर उपस्तित ट्रेवल एजेंटों से ट् कोई दिक्कत नहीं है, अब बस तता रिक्षा से भी बिना परिशानी के गुम सकते हैं, अब हम इस साथ दिन की केरल कन्यकमारी ट्रिप के अधिक्तम कुल खर्च की बात करते हैं, चार लोगों का केरल आने जाने का फ्लाइट का कुल किराया लगबग 20,000 रुपे, चार लो कोई जन का खर्च लगबग 8,000 रुपे, चार लोगों का साथ दिन का साइट सींग तथा एक्टिवीटी का खर्च 3,000 रुपे, चार लोगों का केरल कन्यकमारी में साथ दिन का अधिक्तम कुल खर्च लगबग 60,000 रुपे, इसे यदि चार से डिवाइट किया जाए, तो प्रतिवेक्ति अधिक्तम कूल खर्च लगबग 15,000 रुपे आएगा इस प्रकार आप केवल 15,000 रुपे में शांदार तरीके से लगजरी हाउस बोट टेक्सी तिता फ्लाइट को शामिल करते हुए केरल करन्या कुमारी घुम सकते हैं यदि आप फ्लाइट की जगे ट्रेन से का प्लान बनाईए यदि आपको हमारी जानकरी सही तथा उपयोगी लगी हो तो प्लीज हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद्विकास अर्थात ट्रेवल एंड एक्स्प्लोर को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू